Hello everyone, welcome to Step Up Academy. I am Ruchi Upadhyay, your chemistry mentor. Chapter चल रहा है क्लास 10 का, कौन सा? Metal and non metal. Detail video continuously बन रही है, सारे टॉपिक पे आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आज ये टॉपिक आपके सामने आया है, वो क्या है? How do metal and non metal react. भाई ऐसी क्या नौबत आ गई कि मेटल और नॉन मेटल को आपस में रिएक्शन करना पड़ा है। तो ये टॉपिक ही आपके सामने दिया है बच्चों, क्या? How do metal non and non metal react. मतलब वो कंडीशन क्या आती है, वो कंडीशन क्यों आती है कि मेटल और नॉन मेटल को आपस में रिएक्शन करना पड़ता है, आपस में रिएक्ट करना पड़ता है, आपस में बॉन्डिंग बनानी पड़ती है। ऐसा क्यों? आपके सामने देखिए ये दिख रहे हैं कुछ elements जो आपके सामने नाम है, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. इनके नाम मैंने इसलिए रखे हुए हैं क्योंकि ये एक ऐसे कुछ elements हैं जिनके आउटर मोस्ट शेल देखिए, उनका शेल पूरा कंप्लीट है। मतलब हम जानते हैं कि तो 2 इलेक्ट्रॉन या 8 इलेक्ट्रॉन, हमें अपना इलेक्ट्रॉन शेल कंप्लीट करना होता है और मोस्टली हम आउटर मोस्ट शेल में अपना ऑक्टेट को फिल करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे देखिए it is one S two, मतलब ये शेल कंप्लीट है। यहाँ देखा तो two S two, two P six, ये भी कंप्लीट हो गया आपका, ठीक है ना। फिर हम यहाँ पर हीलियम जो दिया हुआ है, क्यों दिया हुआ है? क्योंकि हीलियम का वन एस टू रहता ही है, तो one S two, two S two, two P six, मतलब ये दोनों मिला के कितने हो गए? 8 इलेक्ट्रॉन, मतलब ऑक्टेट कंप्लीट है। इधर भी देख लिए तो ये नियॉन आ गया, नियॉन का क्या three S two, three P six, मतलब इतना अपने को कॉमन लेना है, one S two, two S two, two P six, इतना तो ऊपर वाला ही आ गया। अब आगे नीचे आ गए क्या, three S two, three P six, मतलब कि हम क्या देख रहे हैं, 8 electrons देख रहे हैं। मतलब आप क्या देख रहे हो कि कहीं ना कहीं हद तक इनके शेल कंप्लीट है, आउटर मोस्ट शेल इनके कंप्लीट हर जगह अपने को दिखाई पड़े, 18 है तो 18 दिख रहे हैं, मतलब शेल अपने को कंप्लीट दिख रहे हैं। तो ये स्टेबिलिटी इनके पास है, किनको? इनके पास, जिनको हम नोबल गैस या इनर्ट गैस बोलते हैं। इनकी ये स्टेबिलिटी है कि ये स्टेबल हो चुकी है। हर पर्सन अपनी लाइफ में स्टेबल होना चाहता है बच्चों, है ना। तभी अच्छी पढ़ाई करते हैं कि अच्छी नौकरी हो, सब कुछ अपने पास हो। जब तक स्टेबिलिटी नहीं मिलती है इंसान स्ट्रगल करता रहता है, है ना। तो यही हालत मेटल और नॉन मेटल के साथ आती है कि जो metals होते हैं की बात करें या हम बात करें non-metals की, तो भाई ऐसा क्या कंडीशन आती है कि इनको आपस में रिएक्शन करना पड़ता है। How do metal and non metal react? आपस में रिएक्ट करके ये बॉन्ड बना रहे हैं, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं आयनिक बॉन्ड। ऐसा क्यों? क्योंकि मोस्टली मेटल जो होते हैं उनके आउटर मोस्ट शेल में या तो 1 इलेक्ट्रॉन या 2 इलेक्ट्रॉन या 3 इलेक्ट्रॉन होता है, जो कहीं ना कहीं इनकी स्टेबिलिटी को डिस्टर्ब कर रहा होता है। क्योंकि हमने क्या बोला, ऑक्टेट रूल जरूर पढ़ लीजिएगा। ऑक्टेट रूल मतलब कि आउटर मोस्ट शेल में कोशिश करें कि हमारे 8 इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, बट इनके पास 1 इलेक्ट्रॉन या 2 इलेक्ट्रॉन या 3 इलेक्ट्रॉन होते हैं।
और इनको क्या करना होता है, ये वन सेवन लेना इज नॉट पॉसिबल, तो ये वन दे देते हैं। यहाँ पर देखिए तो सिक्स लेना पॉसिबल नहीं है तो ये टू इलेक्ट्रॉन दे देते हैं। यहाँ पर भी लेना पॉसिबल नहीं है तो ये यहाँ पे भी दे देते हैं। मतलब जो मेटल होते हैं दे गिव इलेक्ट्रॉन और करके इनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। नॉन मेटल की कंडीशन ये होती है कि इनके आउटर मोस्ट शेल में मोस्टली फाइव इलेक्ट्रॉन होते हैं, सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं, सेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं। फाइव है तो फाइव देना इज नॉट इजी, बेटर है कि थ्री इलेक्ट्रॉन ये ले ले, ले लेते हैं तो इन पे थ्री नेगेटिव चार्ज आ जाता है। सिक्स वाले केस में ये टू इलेक्ट्रॉन ले लेते हैं तो इन पे टू नेगेटिव चार्ज आ जाता है। सेवन वाले केस में ये वन इलेक्ट्रॉन ले लेते हैं तो इनके ऊपर वन नेगेटिव चार्ज आता है। कहने का मतलब है कि नॉन मेटल अपने शेल को, अपने ऑक्टेट को फिल करने के लिए, एट इलेक्ट्रॉन करने के लिए वो क्या करता है, नॉन मेटल को इलेक्ट्रॉन लेने पड़ रहे हैं। मतलब नॉन मेटल वो होते हैं जिनके आउटर मोस्ट शेल में मोस्टली फाइव, सिक्स या सेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो इलेक्ट्रॉन लेते हैं वन या टू या थ्री इलेक्ट्रॉन। और जो मेटल होते हैं उनके आउटर मोस्ट शेल में हमेशा डिस्टर्ब करने के लिए वन, टू या थ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो वन, टू और थ्री में पॉसिबल नहीं है एट कंप्लीट करना, तो वो क्या करते हैं, इजी टू गिव इलेक्ट्रॉन्स को देना पसंद करते हैं। ये कंडीशन होने के कारण, कौन सी कंडीशन होने के कारण कि मेटल को आदत है इलेक्ट्रॉन देने की, मेटल क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन दे रहा है और पॉजिटिव चार्ज अपने ऊपर ले रहा है। क्यों ले रहा है? क्योंकि इसके one electron, two electron, three electron shell को कंप्लीट होने नहीं दे रहे हैं और आउटर मोस्ट शेल में हमारी कोशिश है कि एट इलेक्ट्रॉन रहे, तो ये डिस्टर्ब ना करें अपने को, इसलिए इनको हम क्या करते हैं, बाहर निकाल देते हैं। नॉन मेटल जिनके ऊपर हमेशा नेगेटिव चार्ज आ जाता है, क्या आता है, नेगेटिव चार्ज, बिकॉज इनके आउटर मोस्ट शेल में फाइव, सिक्स, सेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं and five is not easy to give, better है कि आप यहाँ पे थ्री ले लो, तो इसलिए थ्री नेगेटिव हो गया। यहाँ टू ले लिया तो टू नेगेटिव इलेक्ट्रॉन हो गए यहाँ पर, ठीक है ना। यहाँ पे वन ले लिया तो वन नेगेटिव हो गया। तो बात आती है क्या, how do metal and non metal react, that is that condition. इस कंडीशन के कारण they are reacting and making ionic bond, कि इनके पास इतने इलेक्ट्रॉन है कि भाई इसको दे दो, they will lose electron, they will give electron and non metal will take electron, will gain electron. Why? They want stability just like inert gas, they want stability just like noble gas, ठीक है, इनर्ट और noble are same, okay, that's why they react. इसीलिए क्या करते हैं, ये रिएक्ट करते हैं। देख लेते हैं हम कैसे, ऐसा क्या हो रहा है। सपोज सोडियम, Sodium and we will take chlorine. Sodium which has atomic number 2 8, electronic configuration is 281 because इसका एटॉमिक नंबर होता है 11। Chlorine which has electronic number 7, ठीक है, एटॉमिक नंबर। तो 281 ये आपका शेल में आप कंप्लीट करो, थोड़ा सा अच्छे तरीके से लिख लेते हैं। मैंने लिख लिया सोडियम, ठीक है, इसका मैंने यहाँ पर 11 लिख लिया। क्लोरीन जिसकी वैल्यू क्या है, 17 एटॉमिक नंबर है। अब हमने क्या किया, K L M that is 2 8 1, okay, इधर देखा K L M 2 8 7। What you are saying, यहां पर देखिए ये शेल कंप्लीट है, ये शेल कंप्लीट है, बट, बट प्रॉब्लम कहां आई, प्रॉब्लम आ रही है ये 1 में। ये 1 ऐसा है कि इसके लिए 7 लेना इज नॉट पॉसिबल भाई। तो फिर स्टेबल होने के लिए हम क्या करेंगे, ये 1 को निकाल देंगे। जब 1 को निकालेंगे तो इस पे 1 पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। क्या हो जाएगा, 1 पॉजिटिव चार्ज। और 1 पॉजिटिव चार्ज को आप कैसे लिख सकते हो, ये सोडियम पे आ गया, सोडियम पे आ जाएगा बच्चों क्या, पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि क्या करेगा ये अपना एक इलेक्ट्रॉन दे रहा है। क्लोरीन, क्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन है, 7 इलेक्ट्रॉन है, तो इसके लिए इजी है 1 इलेक्ट्रॉन को लेना, क्या करना, लेना। तो फिर सोडियम ने क्या किया, सोडियम ने बोला भाई ठीक है, तुमको मेरे आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है जो मुझे डिस्टर्ब कर रहा है, और आपके आउटर मोस्ट शेल में 7 इलेक्ट्रॉन है जिसको एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, तो भाई मैं अपना एक इलेक्ट्रॉन आपको दे देता हूं। अब ये दे देते हैं तो यहां से ये 1 हट जाएगा और यहां पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। सेम हेयर, यहां पर ये 7 की जगह पे क्या हो गया, 8 हो गया, और यहां आ जाएगा नेगेटिव चार्ज। क्लियर है? तो बात समझ में आए कि हाउ डू मेटल और non metal react for completing their shell. और क्या बोल सकते हैं, दे वांट स्टेबिलिटी, खुद को स्टेबल करने के लिए दे विल रिएक्ट। ठीक है, तो मेटल में सोडियम Na प्लस चार्ज आ जाएगा, इस पे Cl माइनस चार्ज आ जाएगा, तो जो कि क्या बना लेगा, NaCl बना लेगा। ठीक है, तो ये समझ में आ रहा है। यहाँ पे आयनिक बॉन्ड दिखा, ऐसे एग्जांपल ले लीजिए MgCl2 का।
Mg मतलब कि मैं बात करूं तो Mg जिसका 12 एटॉमिक नंबर है, मतलब 282, क्लियर है। Cl, एक Cl के पास 287 होता है, मतलब एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, और यहां Cl2 बोला है, मतलब एक Cl और है, दैट इज 287। तो मैग्नीशियम के, ये मैग्नीशियम के पास 2 इलेक्ट्रॉन था, तो मैग्नीशियम ने क्या किया, मैग्नीशियम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन यहां दे दिया, एक इलेक्ट्रॉन यहां दे दिया, तो मैग्नीशियम पे 2 प्लस चार्ज आ जाएगा और यहां से ये हट जाएगा, और यहां पर ये 8 इलेक्ट्रॉन हो गए तो एक नेगेटिव चार्ज, और इधर भी एक इलेक्ट्रॉन हो गया तो एक नेगेटिव चार्ज आ गया। इस तरीके से आप नेगेटिव चार्ज यहां पर ले लेंगे, तो क्या बन जाएगा, MgCl2 बन जाएगा। तो आप समझ में आया कि how do metal and non metal react, they react with each other due to complete their shell, ठीक है ना। For completing their shell they will क्या करेंगे, गिव इलेक्ट्रॉन और टेक इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना। जिनको देना है वो इलेक्ट्रॉन देखिए पॉजिटिव चार्ज ले लेंगे, जिनको लेना है गेन करके वो क्या कर लेंगे, नेगेटिव चार्ज ले लेंगे। और इस कारण से जहां पर आपको पता है what is ionic bond, ionic bond क्या होता है, एक्सेप्टिंग एंड डोनेटिंग इलेक्ट्रॉन, है ना। तो यहां पर देखिए क्या हो रहा है, जो पॉजिटिव चार्ज वाले हैं they are donating electron, they are losing electron, और जो नेगेटिव चार्ज वाले हैं दे आर गेनिंग और एक्सेप्टिंग इलेक्ट्रॉन। ओके, तो वही क्या होता है, ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन ही हो रहे हैं, ठीक है ना। पॉजिटिव से नेगेटिव में, नेगेटिव से पॉजिटिव में, मतलब कि इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं तो पॉजिटिव हो गया, ले रहे हैं तो नेगेटिव हो गया। तो transfer of electron is known as what, ionic bonding. तो how do metal and non metal react, like this. इसी तरीके से मेटल और नॉन मेटल रिएक्ट करते हैं अपने को इस तरीके से इनर्ट गैस के तरीके से स्टेबल करने के लिए, ये आपको ध्यान रखना है। अब बात आती है प्रॉपर्टीज ऑफ आयनिक बॉन्ड। जो आयनिक कंपाउंड उनकी प्रॉपर्टी क्या होती है, तो फिजिकल नेचर की देखिए बात की गई है कि आयनिक compounds आर, हम आयनिक कंपाउंड की बात कर रहे हैं, compound are hard crystalline solid because of strong force of attraction, ठीक है। ये हार्ड क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं क्योंकि इनके बीच में बहुत ज्यादा क्या होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है between the positive and negative ions, क्योंकि एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव आयन है और इनके बीच में क्या हो रहा है, हाईली फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है। These compounds are generally brittle and break into pieces when pressure is applied. और ज्यादा इन पे हम प्रेशर अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएंगे, टूट जाएंगे, ठीक है ना, पीसेस में ब्रेक हो जाएंगे क्योंकि ये ब्रिटल होते हैं। मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो these compound have high melting point as large amount of energy is required to break strong inter ionic attraction, क्योंकि इनके बीच में क्या है, दे बॉन्ड की पॉजिटिव एंड नेगेटिव से क्या हो रहा है, attraction, strong attraction, strong bonding of attraction है, और इनको ब्रेक करने के लिए बहुत ज़्यादा अपने को क्या लगता है, एनर्जी की जरूरत पड़ती है, तो they have high melting point. Solubility की बात करें, these compound are soluble in water, polar solvent and insoluble in organic solvent, non polar solvent, ठीक है ना। लाइक जो हमारे, अम, अ, जितने भी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट क्या है, केरोसिन हो गया, बेंजीन हो गया, ईथर हो गया, पेट्रोल हो गया, और वाटर क्या है, पोलार सॉल्वेंट है। तो उसकी बात कर रहे हैं कि ये क्या है, सॉल्युबल होते हैं किसमें देखा जाए, देखिए पोलार सॉल्वेंट में, और किसमें सॉल्युबल नहीं है, ये सॉल्युबल नहीं है किसमें, इनऑर्गेनिक, जितने भी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है उसमें ये नहीं होते हैं। Then now conduction of electricity, भाई पॉजिटिव एंड नेगेटिव वाली बात आ रही है, आपको अच्छे तरीके से पता है कि कंडक्शन कैसा होना चाहिए। The conduction of electricity through a solution involve movement of charge particle, ionic and electrovalent compound are good conductor of electricity, but they conduct electricity either in molten form और इन दी एक्वस फॉर्म, ठीक है ना। ये मॉल्टन और एक्वस फॉर्म में ही क्या होंगे, हाईली कंडक्टिविटी को शो करेंगे, अदरवाइज शो नहीं कर पाएँगे, ठीक है ना, जबकि इनमें हाईली कंडक्टिविटी होती है। तो आपको समझ में अच्छे तरीके से आ गया होगा कि how do metal and non metal react, ठीक है ना, और रिएक्ट कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, बिकॉज इनको चाहिए stability. Why they want stability? ये स्टेबिलिटी चाहते हैं सिर्फ किस लिए, ये स्टेबिल-, स्टेबिलिटी चाहते हैं खुद को इनर्ट गैस के तरीके से बनाने के लिए कि हाँ भाई मैं स्टेबल हो जाऊँ। तो इनके आउटर मोस्ट शेल के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वही उनको डिस्टर्ब करते हैं कि भाई मैं तो परेशान करूँगा, तो परेशान करेगा तो कौन ज्यादा परेशान करते हैं, जिनके आउटर मोस्ट शेल में वन टू थ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, उनके लिए इजी नहीं होता electrons को लेना, तो वो क्या करेंगे, electrons को डोनेट करते हैं, लॉस करते हैं, तो पॉजिटिव चार्ज गेन कर लेते हैं। एक इलेक्ट्रॉन दे दिया तो वन पॉजिटिव, टू दे दिया तो टू पॉजिटिव, थ्री दे दिया थ्री पॉजिटिव। और नॉन मेटल क्या होते हैं, जिनके आउटर मोस्ट शेल में मोस्टली फाइव सिक्स सेवन इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो they will take three electrons और टू electrons और वन इलेक्ट्रॉन, है ना, और दे विल कैसा चार्ज आएगा, negative charge, three negative, two negative, one negative. तो ये पॉजिटिव और नेगेटिव क्यों हो रहा है, ये इसीलिए हो रहा है खुद की स्टेबिलिटी पाने के लिए, और that's why they are reacting with each other, that's why metal and non metal react and make ionic compound, और उसकी प्रॉपर्टीज मैंने आपको बता दी। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि how do metal and non metal react, है ना, क्यों रिएक्ट करते हैं, ये आपको समझ में अच्छे तरीके से आ चुका होगा। टाइम है लाइक करने का, सब्सक्राइब करने का, शेयर करने का अपने दोस्तों से, और बेल आइकॉन को क्लिक जरूर करके रखिए कि मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल जाए। Thanks for watching this, bye bye, bye bye.